सो डियर स्टूडेंट्स, आज मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं एमपी बोर्ड के ट्वेल्थ क्लास का इंग्लिश का पेपर। जी हाँ स्टूडेंट्स, आज से एमपी में, मध्य प्रदेश में बोर्ड की एग्जाम्स ट्वेल्थ क्लास की स्टार्ट हो गई और सबसे पहला आज जो एग्जाम था, क्वेश्चन पेपर था, वो इंग्लिश का ही था। तो उसी का क्वेश्चन पेपर मैं डिटेल एक्सप्लेन कर रहा हूं। ये इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों के स्टूडेंट्स के लिए एक ही क्वेश्चन पेपर था और आज मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आपने कितने नंबर स्कोर किए होंगे, क्योंकि ये था आपका 80 मार्क्स का, जिसमें 20 मार्क्स आपके प्रोजेक्ट के थे और 80 मार्क्स जो है आपको इसमें से स्कोर करने थे। तो इन 80 मार्क्स में से आपको करीब फोर्टी, अ, 38 मार्क्स के तो क्वेश्चन आंसर पूछ लिए गए हैं और बाकी अदर मार्क्स के आपको अनसीन पैसेजेस आए हैं, एक्सट्रैक्ट आए हैं, ग्रामर आई है। तो एक्सट्रैक्ट, ग्रामर और अनसीन पैसेज, ये तीनों चीजें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि क्वेश्चन आंसर तो भाई मैं आपको समझा नहीं सकता, क्योंकि वो तो आपको खुद को पढ़ने होंगे। तो आप, आप देख लो कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं। तो मैं शुरुआत कर रहा हूं सबसे पहले ग्रामर से, और जो भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि ट्वेल्थ की एग्जाम नहीं दे रहे हैं या फिर देने वाले हैं, उनके लिए भी फ्रूटफुल है। उनको पता चलेगा कि एग्जाम्स में क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना होता है, एग्जाम्स में ग्रामर जो आती है तो उसको कैसे हम लोग सॉल्व करते हैं। तो मैं चाहूंगा कि आप लोग सभी जो है केयरफुली इसको देखें, इसको अच्छे से समझें। ये हमारा ग्रामर सेक्शन सी यहां से स्टार्ट होता है और इसमें सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिया है, I have seen blank lot of places. तो भाई ये तो मैं कहूंगा कि बहुत ही सरल जो है क्वेश्चन पेपर आया था। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं पहले क्वेश्चन की, I have seen, तो कुछ नहीं, अ लॉट ऑफ, यहां पर लॉट ऑफ पहले से लिखा है, कुछ नहीं करना था आपको, सिर्फ सिंपली अप्लाई करना था अ लॉट ऑफ, राइट। तो पहला क्वेश्चन तो ये हो गया। दूसरा I prefer, भाई प्रीफर एक ऐसी वर्ब है जो अपने साथ में याद रखना हमेशा टू को कैरी करती है। मैं जानता हूं कुछ लोगों ने यहां पर then लगाकर आए होंगे, तो भाई जिन्होंने भी then लगाया है बता दो आप गलत करके आ गए हो, यहां पर आपको टू लगाना है, क्योंकि प्रीफर एक ऐसी वर्ब है जो अपने साथ में टू प्रीपोजिशन को कैरी करती है। इसका मतलब होता है I prefer tea to coffee, इसका मतलब होता है कि मुझे कॉफी की अपेक्षा चाय जो है वो ज्यादा पसंद है। तो यहां पर टू जो है वो सही होगा। मैं जानता हूं कुछ लोगों ने then लिखा होगा, क्योंकि स्टूडेंट्स बताते हैं कि सर ये लिखकर हम लोग आ गए हैं, that's why. इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है मैंगोज are being. अब मुझे आप लोग बताइए कि आपको सेंटेंस देखकर अलग ही लग रहा होगा, जो भी स्टूडेंट हमारे पर्सोना इंस्टीट्यूट से पढ़ा है उनको पता है कि भाई ये पैसिव वॉइस का सेंटेंस है और पैसिव वॉइस में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, मतलब the right answer will be bought. Mangoes are being bought. तो ये सेंटेंस पैसिव का था, तो A is the right answer. इसके बाद नेक्स्ट मैं आपको लेके चलता हूं Anand is blank M A. अब आप एक चीज जो सबसे पहले दिमाग में क्लिक करें कि भाई यहां पर लिखा है एम ए। अब आप लोग कहोगे सर डिग्री के आगे हम आर्टिकल लगाए नहीं लगाए, तो आपको बता दूं किसी भी डिग्री के आगे आप इंडेफिनिट आर्टिकल ए और एन का उपयोग कर सकते हैं। अब प्रश्न उठता है कि सर मैं इसके आगे ए लगाऊं कि एन लगाऊं, तो इसका एक सिंपल सा सॉल्यूशन है। आप इसको लिखते क्या हो, एम ए। तो आप मुझे बताइए यहां पर ए आ रहा है जो कि साउंड दे रहा है किसका, वॉवल साउंड। वॉवल साउंड दे रहा है मतलब the right answer will be N. तो second B is the right answer guys. यहां पर आपका एन आएगा और मैं जानता हूं ये क्वेश्चन भी बहुत सारे स्टूडेंट ने गलत किया होगा, राइट, और अगर सही किया है तो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद है next, have you complaint against us. So भाई यहां पर आपको थोड़ा समझना है कि आप सामने वाले से पूछ रहे हो कि क्या कोई शिकायत है आपको हमारे खिलाफ। So have you any complaint, interrogative sentence है, कुछ नहीं करना था, एनी लगा देना था, बोलने में अलग ही साउंड हो रहा है कि भाई एनी आएगा, हैव यू एनी कंप्लेंट। और मोस्टली स्टूडेंट ने मेरा मानना बिल्कुल ही सही किया होगा। मुझे बहुत अच्छे से पता है कि स्टूडेंट कहां गलती करेगा कहां नहीं करेगा, जहां मैं बताऊंगा वहां पर चांसेस हैं आपकी गलती करने के। He is poor blank honest. अब यहां पर भी मुझे लगता है कि स्टूडेंट ने गलती नहीं करी है क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज्यादा ईजी है। अब आप देखो यहां पर एडजेक्टिव ऑनेस्ट, अ, पुअर हो गया, एक एडजेक्टिव ऑनेस्ट हो गया, दो एडजेक्टिव जुड़ रहे हैं। तो एडजेक्टिव जुड़ते किससे हैं, एडजेक्टिव जुड़ते हैं एंड से, बट से, और से और नॉर से, जुड़ते सभी से, नॉर तो आप लगा नहीं सकते लेकिन और भी नहीं लगा सकते। तो सिचुएशन किसकी हो रही है, सिचुएशन हो रही है कॉन्ट्रास्ट की। एक और तो गरीब दिखा रहा हो, दूसरी ओर ऑनेस्ट दिखा रहा हो, और कॉन्ट्रास्ट की सिचुएशन सिर्फ क्रिएट होती है बट से। So the right answer will be he is honest, he is poor but honest. वो गरीब है लेकिन भाई ईमानदार है, बेईमान नहीं है वो, राइट। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। इसके बाद हम लोग बात करते हैं we blank follow the rules of traffic. भाई यहां पर आपसे बोला जा रहा है कि हमें ट्रैफिक रूल का पालन करना चाहिए। तो यहां पर कुछ मोडाल वर्ब दे दी, एक दे दी मस्ट, एक दे दी शैल, एक दे दी विल, एक दे दी नीड। अब मुझे आप बताइए कि ऐसी कौन सी वर्ब है जो कि आपके ट्रैफिक रूल मोरल ऑब्लिगेशन में आता है, इसको शो अप करती है। अगर ट्रैफिक रूल की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं ट्रैफिक रूल तोड़ना अपराध है, क्राइम है, इसलिए हमें इसको क्या करना चाहिए, इसको अवश्य फॉलो करना चाहिए। So the right answer will be must. Yes guys, the right answer will be must because must is showing that you must do this work. ये वर्क आपको अवश्य करना चाहिए। तो ट्रैफिक वर्क जो है एक, एक ऐसे वर्क में आ रहा है जो हमें जरूर करना चाहिए, अवश्य करना चाहिए, इसलिए must is the right answer. बाकी अदर मॉडल नहीं आएंगे। चलिए, तो ये I hope आपने किया होगा। इसके बाद आपको दिया था do as directed के क्वेश्चंस। तो do as direct, directed के क्वेश्चंस में आपको कुछ नहीं करना है, बहुत ही सरल और आसान क्वेश्चंस आपको दिए हैं। मैं सारे क्वेश्चंस के आपका आंसर बता रहा हूं और मैं कहूंगा कि भाई ग्रामर क्या पैसेजेस भी बहुत सरल आए थे, बहुत सरल पैसेजेस आए थे। मैं सबके आंसर्स अभी आपको बताऊंगा आगे। देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं the boy is my cousin, the boy is wearing a red shirt. अब हमें इसे क्या करना है, rewrite the pair of sentence using who. आप यहां पर देखो रिलेटिव प्रोनाउन हु लिखा हुआ है। सो इन दोनों सेंटेंसेस को we have to connect by using who. So the right answer will be the boy is my cousin. ये आप फुल स्टॉप यहां से हटा देना। Who is wearing a red shirt. कुछ नहीं लिखना था, सिर्फ ये लिखकर आ जाना था कि the boy is my cousin who is wearing red shirt. मतलब इस बॉय की जगह आपको हु लिखना था, राइट, और पूरा सेंटेंस कॉपी करना था, हो जाता आंसर आपका, राइट। ऐसे दूसरा देखिए, his brother is very studious, उसका भाई बहुत पढ़ाकू है, स्टूडियस है। He rarely finds time for entertainment, उसका भाई जो है बहुत ज्यादा पढ़ाकू, उसके पास मुश्किल से ही टाइम मिलता है एंटरटेनमेंट के लिए। अब combine the pair of sentences using so, अब यहां पर सो का उपयोग करना और आगे लिखा है that, so that का उपयोग करना है। तो कुछ नहीं करना था आपको, ये जो वेरी लिखा है इसकी जगह सो लगाना है और इन दोनों सेंटेंसेस के बीच में दैट लिखना है। तो आपका आंसर होगा his brother is so studious that he rarely finds time for entertainment. ये लिखकर आना था भाई। अगर आपको आपके स्कूल्स में टीचर ने पढ़ाया हो तो उन्होंने बताया होगा वेरी की जगह सो को लगा दो, बीच में दैट को लगा दो, सेंटेंस को कंबाइन, कंबाइन कर दो, राइट। तो इस तरीके से जोड़ना था सारे सेंटेंस। मैंने कहा ना बच्चों वाले, हमारे यहाँ पर इंस्टीट्यूट पर छोटे-छोटे बच्चे इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं। इसके बाद देखिए, her pen put ink some she in. अब इसको अगर हम लोग सॉल्व करें तो ये भी बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन था। इसमें आपको क्या करना है कि सबसे पहले तो एक सब्जेक्ट ढूंढना है। सब्जेक्ट ढूंढिए, अगर लास्ट में क्वेश्चन मार्क नहीं लगा है इसका मतलब ये हुआ कि ये सेंटेंस अफर्मेटिव है, नेगेटिव भी कुछ नोट दिख नहीं रहा है। तो सबसे पहला सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, she. She लिख दिया हमने, है ना, इसको अरेंज करना है। अब शी के बाद में हमको वर्ब ढूंढनी है। वर्ब हेल्पिंग वर्ब तो हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं, वर्ब ये रही पुट, तो पुट लिख दिया हम लोगों ने, बस हो गया हमारा sentence. She put some ink in her pen. इस तरीके से आपको करना कुछ नहीं। सबसे पहले आ जाएगा शी, फिर आ जाएगा पुट, फिर आ जाएगा सम, फिर आ जाएगा इंक, फिर आ जाएगा इन हर पेन। इस तरीके से आपको इसको अरेंज करके आना था और ओवरऑल एक सेंटेंस बनाना था। ये हो गया। Neha said I want to open this bag. Neha ने कहा मैं इस बैग को खोलना चाहती हूँ। इसको चेंज करना है इनडायरेक्ट में, तो भाई कुछ नहीं है, बहुत ही इजी है, आपको सिंपली लिखना है Neha said that she wanted to open that bag. ये this bag का हो जाएगा that bag, want का हो जाएगा वांटेड, आई का हो जाएगा शी और बीच में कनेक्टिव that लग जाएगा। रिपोर्टिंग स्पीच सैड का सैड ही रहेगा, इस पर इसका कोई असर नहीं होगा। तो सिंपली आपको इसको इस तरीके से लिखकर आना था, Neha said that she wanted to open that bag. ये मिल गया एक नंबर। मैंने कहा ना बहुत इजी चीजें आई थी भाई। As soon as, uh, the boys saw the principal they, uh, एक second, they became silent. Okay, तो सेंटेंस में नो यूजर यूज करना भाई, नो सुनर यूज करना और नो सुनर के साथ आपका लगता है then. तो आपको यहां पर भी बहुत ही इजी भाषा में ये जो एज सुन एज को हटाना है, आगे लिखना है नो सुनर। अब नो सुनर के साथ डिड भी लगता है, तो no sooner did the boys, अब ये सा जो है सी में बदल जाएगा, सी द प्रिंसिपल ठीक है, अब बीच में लगेगा then, then they become, became, sorry became आएगा ना, या ध्यान रखिए बिकेम साइलेंट, ये आपका आंसर हो गया भाई। कुछ नहीं, सिंपल लिखना था, no sooner did the boy see the principal then they become silent, इस तरीके से लिखकर आना था और नंबर मिल जाते हैं आपको। ऐसे ही अगला प्रश्न देखिए आप लोग, next, they are flying kites change into passive voice. अब भाई इसको वॉइस चेंज करना है, ठीक है, बहुत ही इजी, मुझे यकीन नहीं हो रहा कि एमपी बोर्ड में हो क्या गया भाई, इतना इजी क्वेश्चंस दे रहे हैं जो कि शायद टेंथ क्लास के बच्चे भी, अ, से भी बन जाएगा। दे आर फ्लाइंग काइट्स, इसको, अ, पैसिव में चेंज करना था, तो काइट्स जो है वो उठकर आगे आ जाएगी, क्या कैपिटल में लिख लेना आपको, काइट्स आर बीइंग, फ्लाइट की थर्ड फॉर्म होती है स्टूडेंट्स, फ्लाई की थर्ड फॉर्म होती है फ्लॉन, है ना, तो kites are being flown by them, ये हो गया आपका पैसिव वॉइस में। आर बीइंग क्यों लगाया, क्योंकि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के पैसिव वॉइस में आर बीइंग लगाते हैं, that's okay. The next we have we लैंक, uh, we live here since 1952। अब ये जो प्रश्न था ये अगर आप देखें तो ये है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस के, जो 12 टेंस हमारे होते हैं उनमें लास्ट वाले टेंस के हैं, तो इसको आपको करेक्ट वर्ब फॉर्म अप्लाई करनी है। तो इसका आंसर आएगा वी हैव बीन लिविंग, यहां पर आएगा I N G here since 1952। Yes guys, तो ये थी आपके 10 नंबर के ग्रामर, जिसमें से आपको इतने नहीं करने थे, लेकिन मैंने सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको बता दिए। अब आप ये देखो कि क्या आपके 10 में से 10 मार्क्स आए हैं, ठीक है, अगर 10 में से 10 मार्क्स आए हैं तो बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा आप देखो सेक्शन डी में आपको एक्सट्रैक्ट दिए थे, और ये एक्सट्रैक्ट यार इतने सरल थे भाई, इतने सरल थे कि इसको कोई छोटा सा बच्चा जो है ना वो भी रीड करके इसके आंसर दे दे, ठीक है। मैंने जब क्वेश्चन पेपर को देखा तो मुझे लगा कि यार इस बार एमपी बोर्ड ने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं और वाकई में बहुत ही इजी क्वेश्चन पेपर दिया। तो मैं फटाफट फटाफट सबके आंसर्स आपको बता देता हूं, आप लोग इसको मिला लेना। तो देखो इसमें पहला क्वेश्चन पूछा है कि Gandhi ji had gone to annual conversation, uh, annual convention of Indian National Congress party in. तो भाई यहां पर आपको चार सन दिए हैं, ईयर दिए हैं। अब यहां पर आप खुद देख लो, ये लिखा है कि कब गए थे, दिसंबर 1916 में। तो पहला आंसर आ जाएगा आपका क्या, डिफ-, दिसंबर 1916। इससे पहले छूट गया है, who came to meet Gandhi ji, Gandhi ji से मिलने कौन आए थे, तो भाई I want to come, uh, Gandhi ji से मिलने यहां पर लिखा हुआ है आपका राजकुमार शुक्ला जी आए थे। तो राजकुमार शुक्ला आए थे, ये आपका B is the right answer. इसके बाद यहां पर लिखा है where is Champaran situated, Champaran कहां सिचुएटेड था, तो भाई ये, ये आपका लिखा है in the foot, uh, foot, uh, hills of the, uh, towering Himalayas, ये आपका आंसर आएगा। इसके बाद में Gandhi ji had never heard of Champaran, true और फॉल्स, तो ऑब्वियसली गांधी जी ने कभी चंपारण के बारे में सुना ही नहीं था, है ना। How many delegates were there in annual conversation of Indian National Congress, तो कितने डेलीगेट्स थे, तो भाई ये अलग-अलग बड़े-बड़े अक्षरों में आपको लिखा हुआ था, यहां कहीं पर, अ, ये लिखा हुआ है, ये देखो there were two three zero one delegates. तो कुछ नहीं, मैंने कहा ना बहुत ही इजी क्वेश्चन पेपर था यार, बहुत ज्यादा। अगर एक बार स्टूडेंट पढ़ ले तो वैसे ही आंसर कर दे। ऐसे इसमें भी जो क्वेश्चन पोएम में आपको दिया था कि read the following extract carefully and answer the questions. So driving from my parents right home to Cocaine last Friday morning, I saw my mother besides me, doors open, uh, mouth her face, asked me like that of the cops is the uh, cops, and realized with pan uh, that she was as old as she looked, but soon. That's okay, over हो गया। अब यहां पर आपको दिया कि कौन से डे की बात करिए, तो ये देखो ये लिखा है आपका, यहां पर कहीं लिखा हुआ फ्राइडे लिखा होगा, देखो यहां पर ये देखो लास्ट फ्राइडे ये लिखा हुआ है। इसके बाद में आपसे पूछा हु वाज सिटिंग बिसाइड, तो ऑब्वियसली उसकी मम्मी बैठी हुई है उसके बाजू में, है ना। Give the opposite of the word soon, soon का अपोजिट अर्ली हो जाएगा, राइट। तो इस तरीके से बहुत ज्यादा इजी आपके क्वेश्चंस आए थे। मैं आपको अब ले चलता हूं अनसीन पैसेज की ओर। तो अनसीन पैसेज जो है वो आपके, आप देख लीजिए किस तरीके से पैसेजेस आपके वर्क कर रहे हैं। तो ये रहा आपका पहला सेक्शन रीडिंग का, अनसीन पैसेज का। लाइफ इज ए स्ट्रगल, पहली लाइन में एक आंसर छिपा है, life is a struggle, we live in deeds not in years. हम लोग कर्मों में जीते हैं, सालों में नहीं जीते भाई। If we rest we rust, अगर हम आराम करते हैं तो हम बेकार हो जाते हैं। If we walk we shine, अगर हम काम करते हैं तो हम चमकते हैं। Like jewels. Adventurous are the essence of life, but action also entails contemplation. Proper action needs the proper initiative. Napoleon took the wrong initiatives and brought the downfall of France. Proper action is always taken by the wise person. The wise persons always foreshadow the hardship of concluding, sorry, executing a policy. तो भाई बहुत अच्छी अच्छी बातें लिखी है, बड़ी बड़ी बातें लिखी है, है ना। हम लोग क्वेश्चंस के आंसर पर आते हैं। अकॉर्डिंग टू राइटर, राइटर के अनुसार नेपोलियन एक्टेड वाइजली, गलत है। Adventurous are not essence of life, ठीक है। We may shine like metals, ठीक है। Leaders and diplomats act keeping in view their reputation. भाई ये जो आंसर है ये आपका आएगा। मैं पूरा पैसेज को एक बार पढ़ चुका हूं और मैंने इसका ओवरऑल ये आंसर निकाला। इसके बाद some people are treated as fools because, कुछ लोग जो है बेवकूफ की तरह जो है उनको ट्रीट किया जाता है, क्यों? Because they act haphazardly, they act like philosophers, they strike when the iron is hot and they always foreshadow their hardship. So the right answer will be they act haphazardly. That is the right answer, guys. इसके बाद the aim of the philosopher is, एक फिलोसोफर का जो एम होता है वो क्या आता है? To act like angels, to act like saint, to act like poet and to understand the world. तो एक फिलोसोफर का एक ही एम होता है भाई, दुनिया को समझना, दुनियादारी को समझना, to word, to understand the world. यहां पर कहीं पर लिखा हुआ आप देखिएगा, इसको पढ़िएगा।
About a philosopher they have written, ये देखो, all philosophers to understand the world, मतलब सारे फिलोसोफर्स जो होते हैं वो दुनिया को समझने का काम करते हैं। लास्ट लाइन में इसका आंसर आपको लिखा हुआ है। इसके बाद डी पर आपको दिया है कि the passage implies that, passage में जो बात छुपी है वो क्या छुपी है कि one should act quickly, understanding should precede action, fools penetrate into the matter and fools always wins. तो भाई अलग ही है, one should act quickly, understanding should precede action. तो the right answer will be the second one. यहां पर जो आंसर आपका होगा अंडरस्टैंडिंग शुड प्रीसीड एक्शन, ये जरूरी है भाई, पैसेज के अंदर ये बात आपसे कही गई है। इसके बाद वर्ब फॉर्म ऑफ कंटेम्पलेशन, तो भाई आप अगर देखें इसकी वर्ब फॉर्म तो इसकी वर्ब फॉर्म आपको अलग ही मिल जाएगी। देखिए लिखा क्या है, लिखा हुआ कंटेम्पलेशन। तो कंटेम्पलेशन जो है ये बना है कंटेम्पलेट से, जिसका मतलब होता है विचार करना, मंथन करना, कोई चीज सोचना, है ना। So the right answer will be second one. ये तो अलग हो जाता है, ये कंटेम्प्ट होता है, इसका मतलब होता है निंदा, किसी के बारे में कुछ जो बुराई होती है, निंदा होती है, उसको कहते हैं हम लोग। तो ये नहीं आएगा आपका, the right answer will be contemplate आएगा सेकंड वन। इसके बाद अपोजिट ऑफ राइज, राइज का अपोजिट बहुत सारे बच्चे सेट करके आए होंगे जो कि सही नहीं है, आपको उसका अपोजिट बताना है। अगर कोई चीज राइज हो रही है तो उसका क्या होगा, डाउनफॉल होगा। So the right answer will be downfall. जी हाँ स्टूडेंट्स, आपका फोर्थ वाला जो वो सही होगा। चलिए, सो आई होप कि आप लोगों को सभी को समझ में आ रहा होगा। We should strike when the iron is, obviously समझ गए होंगे, लिखा है पैसेज में हॉट, लाइफ इज स्ट्रगल पहली लाइन में ही लिखा हुआ है, है ना। इसके बाद देखिए an exciting dangerous expression is called. अब एक एक्सप्रेशन, एक, एक ऐसा एक्सपीरियंस जो कि बहुत ज्यादा एक्साइटिंग और डेंजरस होता है, सबको पता है एडवेंचर कहलाता है वो। A person who is silly is called, व्यक्ति जो बेवकूफ होता है क्या कहते हैं उसको, फूल कहता है, छोटा बच्चा भी बता देगा ये बात तो, है ना। तो मैंने कहा ना बहुत ही सरल और बोर्ड के हिसाब से बहुत ही बहुत ही बहुत ही इजी क्वेश्चन पेपर आया था भाई, है ना। और इसके बाद भी देखो डिफिकल्टीज उन स्टूडेंट्स को इसमें ज्यादा आई होगी जो हिंदी मीडियम के हैं, ठीक है ना, क्योंकि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को क्या है कि थोड़ी सी प्रॉब्लम आई होगी सॉल्व करने में, आई कैन अंडरस्टैंड, क्योंकि उनका इंग्लिश इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता कि वो लोग रीड करके चीज़ों को समझ ले। Read the following passage carefully and answer the questions. अब एक और पैसेज यहाँ पर दिया है कि it was a rare occasion for ten standards of this school to participate in the national exhibition on environment protection held at IIT. तो यहाँ पर एक सिंपली आपको एक पैसेज दिया है और इसमें से make notes on the above passage in the points, आपको इसके नोट्स बनाने थे and give a suitable title to the passage, और पैसेज का टाइटल भी देना है। तो टाइटल आप देख लो क्या दिया है कि the national exhibition on environment, ये आपका टाइटल बनेगा कि the national exhibition on environment. और इसके बाद इसके नोट्स बनाने थे, तो आपको सिंपली नोट्स में पॉइंट्स, जो जो पॉइंट्स है भैया किस लिए रखा गया था, तो इसकी जो थीम है वो ये लिखी है, प्रोटेक्शन ऑफ फॉरेस्ट वेल्थ, दूसरा keeping our rivers rivers and lakes pollution free, ठीक है, तीसरा the hazards of air and sound pollution. तो इस तरीके से जो जो पॉइंट्स उसमें हाईलाइट किए गए थे उन पॉइंट्स को आपको पॉइंट बनाकर लिखना था ओवरऑल, और कुछ नहीं करना था। मैंने कहा ना बहुत ही इजी क्वेश्चन पेपर आया था। इसके अलावा आप लोगों को ये जो लेटर एप्लीकेशंस दी गई थी, ये भी इजी दी गई थी, ठीक है ना। थोड़ी सी प्रिपरेशन करने के हिसाब से थी वो, मैं जानता हूँ उन स्टूडेंट्स को थोड़े से टफ भी लगी होंगी चीज़ें जिन्होंने इनको कभी स्टूडेंट्स मेरी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं।
सो डियर पढ़ा नहीं है।
अब अगले एग्जाम की आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करें और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर अच्छे से अच्छा स्कोर करने की कोशिश करें, और मैं जानता हूं कि इस साल आप लोग बहुत अच्छे नंबर लेकर आने वाले हो। चलिए स्टूडेंट्स, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छे सेशन के साथ में, तब तक ले tata bye, have a good day.